आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो फ्रेंड्स, हमारा प्रश्न इस प्रकार से कहता है कि विनाइल क्लोराइड, कहता है विनाइल क्लोराइड है उस पर HCl की क्रिया करते हैं तो हमें क्या उत्पाद मिलता है। कहता है विनाइल क्लोराइड पर HCl की क्रिया से हमें क्या उत्पाद प्राप्त होता है। ठीक है दोस्तों, तो हम यहाँ पर देखते हैं अपने उत्तर को और देखते हैं कि विनाइल क्लोराइड पर HCl की क्रिया से क्या प्राप्त होता है। तो विनाइल क्लोराइड को सबसे पहले हमें जानना होगा। तो विनाइल क्लोराइड होता है दोस्तों एक द्विबंध जैसे होता है C H two C H, इस पर एक सी एल लगा दें तो ये विनाइल क्लोराइड होता है। जब दोस्तों द्विबंध पर सीधे कोई लगा होता है जैसे सी एल लगा है तो इसे विनाइल क्लोराइड कहते हैं। इस पर ही हमें एच सी एल की क्रिया करानी है दोस्तों, इस पर ही हमें एच सी एल की क्रिया करानी है। ठीक है दोस्तों, तो हमें पता है जो H plus हो, एच सी एल होता है वो H plus plus C L ऋणायन देता है। यहाँ से जो द्विबंध होता है इस H plus पर क्रिया करता है दोस्तों और बना देता है सी एच टू दोस्तों। यहाँ से H जुड़ जाता है, जो इस पर कार्बोधनायन आ जाता है, इससे सी एल जुड़ा होता है। ठीक है, ये दोस्तों कार्बोधनायन बनता है क्योंकि यहाँ पर सी एल के इलेक्ट्रॉन जो इसको स्थायित्व प्रदान करते हैं दोस्तों, इसलिए ये स्थायी होता है। इसके बाद दोस्तों एक सी एल ऋणायन हमारा दोस्तों यहाँ पर पड़ा रहता है स्वतंत्र रूप से, वो सी एल ऋणायन दोस्तों आता है इस कार्बोधनायन पर क्रिया करता है जहाँ पर धनायन है, और यहाँ पर ये सी एच थ्री, ये सी एच, एक सी एल पहले से था, एक सी एल और आ जाता है दोस्तों, तो ये उत्पाद हमारा यहाँ पर बन जाता है। ये उत्पाद दोस्तों यहाँ पर हमारा मुख्य बन जाता है। जब विनाइल क्लोराइड पर एच सी एल की क्रिया होती है तो ये मुख्य उत्पाद बन जाता है। अब अगर हम इसका नाम दे दोस्तों, इस मुख्य उत्पाद का अगर हम नाम देने का प्रयास करें तो अगर नाम दे तो दो कार्बन है तो एक दो, तो जहां से सी एल लगे हैं उसको उधर से नाम शुरू करेंगे तो एक पर ही दो सी एल लगे हैं, तो इसका इसलिए नाम होता है दोस्तों एक कामा एक डाई क्लोरो, दो क्लोरीन है तो एक कामा एक डाई क्लोरो दोस्तों क्लोरो, क्योंकि दोस्तों दोनों जो क्लोरो हैं वो एक पर ही लगे हैं तो एक कामा एक डाई क्लोरो, और दो कार्बन है तो मेथेथ, एक कामा एक डाई क्लोरो एथेन इसका नाम होता है, एक कामा एक डाई क्लोरो एथेन इसका नाम हो जाएगा। इसलिए दोस्तों जो हमारा पहला ऑप्शन है एक कामा एक डाई क्लोरो एथेन, वो हमारा सही उत्तर हो जाता है, ये हमारा सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, क्योंकि यहाँ पर जो उत्पाद मिलता है हमने क्रियाविधि को समझाया है तो उसकी सहायता से हमें जो उत्पाद मिल रहा है वो एक कामा एक डाई क्लोरो एथेन ही मिल रहा है। ठीक है, हमने इसके नाम को बताया है किस प्रकार लिखते हैं। ठीक है दोस्तों, थैंक यू।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स 8400400400 पर।